गुट मॉर्निंग स्टुदेंट्स माइने में सेवं सिंग इस्टुदेंट्स हमने अभी तक 1.3 एक्सराइज तक सौल कर लिया हैं आज होप आप सब लोग कर लिये होंगे और आप सब लोग अच्छे होंगे अपने घर पे अगर किसी कॉस्टिन में आपको डाउट हो पिछले किसी भी एक्सराइज में तो आप मुझे परस्नली मेरे जो वाटसेप मैसेज कर सकते हैं मैं आपको उसका solution and उसके doubts क्लियर कर दूँगा ओके अपनी books and notebook open कर लिजिए आज हम पढ़ेंगे exercise 1.4 के लिए कि उसमें क्या contents हैं उसमें क्या importance question दिये गए हैं उन सब के बारे में पढ़ेंगे तो इस्टार्ट करते हैं हम exercise 1.4 के लिए हमको क्या पढ़ना पढ़ेगा इसके round off में nearest 10 में देखेंगे nearest hundred nearest thousand ऐसे चेक करते हैं वो हम आपको आज बढ़ाएंगे तो हम start करने से पहले आप लोग अपनी books and copy open कर लिजिए जिसे जो भी important तीजिए बताई जाए वो अपनी copy में note down कर लें and video को जहां से देखें इस्टार्ट करते हैं हम लोग estimation rounding of numbers estimate लगाना जैसे घर में कुछ लगा नहीं था कि माली जै मम्मी आपकी solve करती है घर पकोई काम कि इसको purchase करने में लग भर या प्रॉक्स इतना पैसा लग जाएगा तो estimate बना जाता है कि माली जैं किसी काम को करने के लिए ऐसे numbers को बनाने के estimation करेंगे कि कौन किस group में जा किस के round off में आएगा अगर hundred के पास देखेंगे तो hundred round off, ten सुन देखेंगे तो nearest ten and thousand देखेंगे तो nearest thousand स्टार्ट करते हैं, rounding of the number nearest ten, सबसे पहला point होगा, rounding of the numbers, rounding of the numbers, rounding of the number लेखेंगे, rounding of a number nearest, nearest ten means, इसमें बताना कि कोई number हो, जिसके 10 के, according to nearest उसके 10 में, क्या उसका round off होगा, तो example ले लेता हूँ, माल लो, 43, अब जो मैं समझाने जा रहो हूँ, आप बहुत ध्यान से समझेगा, कि इसी को आपको यूज करना है, तो 43, अगर मैं number लिखता हूँ, 40, 41, 42, and 43, and 44, 44, and 45, 46, 47, and 48, and 49, and 50, तो हमने क्या heading है हमारा कि rounding of number nearest 10, means, 43 का nearest 10 कौन सा पड़ेगा, 10 में क्या आएगा, 10, 20, 30, 40, 50, 60, and 70, ऐसे 90 था है, ये nearest 10 के आस पास आते है, कि इनके आस पास में 43 किस के पास आएगा, तो चलिए उसको में example ले लिए हैं, कि किस के पास आएगा, अब देखे, 40 to 50 में दो nearest 10 है, एक तो 40 हो सकता है, और एक क्या 50 हो सकता है, तो nearest मतलब कि कौन किस के कितना पास है, तो 43 देखे, 43 इधर, 40 के आस पास पड़ेगा, या 50 के आस पास, देखे, किस में ज़्यादा gap ल ज़्यादा लग रही है, 50 means 50 तक तो जाएगा ही नहीं, सबसे पास में कौन सहा रहा है, एक 40, means 43 है, उसका nearest and क्या होना चाहिए, 40, very good, जो जो number जिसके पास होगा, अब एक मैं आपको यहाँ पे, एक logic बताता हूँ, या ट्रिक बताता हूँ, या एक चेक करने तरीका बतात 2, 3, 4, clear, देखें, दोनों तरफ 5 के इधर भी 4 number है, और 5 के इधर भी 4 number है, 10 के बीच में, nearest 10 के बीच में, तो इसको करने से पहले, मैं आपको एक चीज बताता हूँ, इसको ध्यान दीजिएगा, कि अगर number यहाँ 5 से unit place पर छोटा है, तो उसके पहले वाले nearest में आएगा, म and 44 तक यह 40 के nearest में, ठीक है, आप यह भी कह सकते हैं कि आप 45 को आगे की nearest में बढ़ा देंगे, and 45 को पीछे नहीं ले जाता है, क्योंकि इसके बाद आले जो भी number आएंगे 50 क्या स्पास आते, 44 तक हम 40 and 45 से आगे 49 तक अगले वाले nearest 10 पर आगाएगा, तो इसके कुछ example मैं औ और देता हूं आपको, साथ-साथ आप करिए मेरे साथ, 43 किसके nearest में होगा, 40 के, ऐसे ही मैं 2-3 example और देता हूं, एक 17 ले लिजिए, 19 and 41, 45, 64, 88, अब बताइए, यह 17 से उपर एक 10 होता है और एक नीचे 20 होता है, किसके पास पढ़ेगा, 20 के पास तो इसका nearest 10 क्या हो जाएगा, 20, 19 में उपर होती है, 10 और नीचे 20, तो 19 जस 20 क्या आज़ पास होता है, इसका भी nearest 10, यहाँ आपर 40 और यह 50 दोनों इनी के बीच में पढ़ता है, नीचे 10 में, तो यह इनी के पास है, इसलिए 40, नीचे 10 का 40 हो जाएगा, 45, 40 और 50 दोनों के बीच में होता है, लेकिन 45 के बास नमबर बढ़ा होता है, तो हम इसलिए इसको कहां रखते हैं, 50 के नीचे 10, आप 64 में आपर देखें, 60 and 70, तो 64 किसके आजबस पढ़ रहा है, इधर 60 के पास, इसका नीचे 10 क्या हो जाएगा, 60, 88 की चेक करें, तो 88 की नीचे क्या बढ़ता है, 90 and 80, अब आज सपोज गरोगे, 88 कितना दूर 80 से ज़्यादा है, और 88 की जस्ट ही बाद आता है, तो इसका नीचे 10 क्या हो जाएगा, 90, इस तरह से हम किसी भी नंबर का नेरेस 10 कर सकते हैं, चलिए, अब इसी में हम बात करेंगे किसका, देखिए, नेरेस 10 करने के लिए एक और आपको छोटा सा ट्रिक बताता हूँ, या एक्जामपल टाइप में आपको दिखा देता हूँ कि कैसे करेंगे, जब हमारे पास दि 46 लिखता हूँ, तब यह 5 से बड़ा है, इसके नीचे वाला कौन सा आएगा, 50, उपर 40, 40 नहीं लिखेंगे, यहाँ याद रखे, योनिट पर शेक कर लेंगे, नेरेस 10 हम फाइंड कर सकते हैं, तो आपको यहाँ से नेरेस 10 करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, नेक्स्ट हमारा है, निरस 100 एंड 10, अब निरस 100, यहाँ पर मैं निरस 100, निरस 100 लिखे रहा हूँ और यहाँ पर निरस不多, अब देखें मैंने जो भी पिछला जस्ट इसके पहले वाला ट्रिक बताया था यूनिट प्लेस देखेंगे वैसे 100 में देखेंगे 100 में देखें अगर मैं बोलू कि किसके आसपास पड़ेगा माली जब 123 तो 10 के लिए हम क्यों यूनिट प्लेस चेक करते थे 100 के लिए दोनों प्लेस चेक करेंगे जिसका पूछेंगा उससे कम एक चेक कर लेंगे 100 पूछा तो उसके पहले वाले दुनों देखेंगे अगर यहां पर 50 से कम आता है तो यह 100 के पास रहेगा 50 से जैसे ही उपर आ जाएगा वो 200 के पास हो जाएगा तो यहां पर 50 से कम है इसले 100 के प क्योंकि 50 से बढ़ा हो गया तो इसके जस्ट बाद वाला नियरेस्ट देखिए इजी है ना सौल करना बहुत आसानी से कर लेंगे आप लो चली तो नेक्स्ट हम देखते हैं थाउजंड के लिए सेम थाउजंड में भी अब साउजंड में आप बताओ क्या कर सकते हूं मैं बो तो यह जो है यह 500 से अगर छोटा है तो इसका यही आपका नियरेस्ट हो जाएगा 5000 अगर यह बड़ा होता माली यह मैं लिखता 5638 तो यहां से यह चेक करते हैं यह क्या है 500 से इधर डाउन है तो जस्ट इसके बाद वाला नियरेस्ट तो अभी आप चेक कर लेंगे ना उससे जस्ट एक पहले डिजिट देखेंगे वह कितने से कमा रहा बस इतना याद रखेगा कि यहां पर उसके हाफ से जादा होना चाहिए जैसे 500 500 होगा इसका हाफ होगा 5000 तो 6000 के बीच में तो 500 से जादा है तो इसका नियरेस्ट थाउज साइज में आपको करना है होमक भी है आपका चलिए तो यहां पर आपको डिफ्रेंसेस निकालने आगे एस्टिमेट समने डिफ्रेंस अगर पूछेगा कि किसी नंबर का आप माले जमने बोला 40 एट और 63 के राउंड आफ नियरेस्ट थेन का सम निकाल लिए तो इसका नियरेस्ट थेन पहले निकालेंगे इसका नियरेस्ट थेन कितना होगा 50 हो जागा 5 से बड़ा है इसका नियरेस्ट थेन कितना होगा 5 से छोटा मतलब 60 ही रहेगा अभी इन दोनों का सम 50 प्लस 60 is equal to 110 यह होता है इनके नियरेस्ट जो पूछेगा आफ से हन्रेड थेन थानतों हमने करना होगा तो आपको यह कुछ्छन है एकसर साइज 1.4 आपको यह करना है इसका बोला है कि निरेस 10 आफ हमको उसका सम करें निरेस 10 का तो यह दिखें निरेस 10 में तो यह आल्रेडी है 4040 के ही पास पर आएगा यह 67 में यहां दोनों निरेस 10 के ओन दो यह दिखेंगे तो यह क्या है 67 5 से ज्यादा मतलब क्या हो जागा 4 3 1 7 0 67 इसका निरेस 10 70 प्लस 1 7 6 3 4 0 इन दोनों को आट कर देना तो इनको आट करना आपको आसानी साता होगा क्या करेंगे आप इनको वैट कर देंगे तो आंसर जो आएगा हमारा क्या होजाएगा आंसर रंड करके अशर सकेंड कॉस्ट चेंड में औरस से कंड कॉट्चिन में नेरस थांड कर उसका भी प्लस माइनास जो भी आपको सबसे मेन रोल क्या करता है राउंड आफ निकालने के लिए आपको क्या करना है उसकी जैसे 10 बोला है तो उसकी unit सब्सक्राइब करने के बाद इन सभी कॉपी में कर लीजेगा सिक्सक्राइब इसमें हर कोई सब्सक्राइब कर लेंगे अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे वाट्सेप मैसेज या कॉल करके क्लेर कर सकते हैं ओके खैसे ड्या कोई सब्सक्राइब ऋसक्राइब टार ताउक त kingdom egg सब्सक्राइब आर टो आएपन सब्सक्राइब कर लेंगर कैंट 01